नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Jobs Today में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार Civil कोर्ट में भर्ती आई है 2022 के लिए, उसके बारे में डिटेल जानकारी मैं आपको यहाँ पे देने वाला हूँ। दोस्तों अगर आप लोग कंफ्यूज होंगे तो एक पटना हाई कोर्ट की अलग भर्ती है और ये सिविल हाई कोर्ट के लिए जो है वो भर्ती की जानकारी दी गई है, जिसके बारे में मैं आपको प्रॉपर जानकारी दूंगा, जिसमें ट्वेल्थ पास वाले कोई भी कैंडिडेट, वो चाहे मेल हो या फीमेल, अप्लाई कर सकते हैं। ये जो है ऑल ओवर बिहार के लिए है। हालांकि दोस्तों मैं बता दूं, बिहार के अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट में जितने भी सिविल कोर्ट हैं उसमें ये वैकेंसी दी गई है, जिसके लिए जो है यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट वाइज जो है लिस्ट भी जारी कर दिया गया है। मेल और फीमेल दोनों के लिए है। मैं इसमें डिटेल में बात करूंगा, वेतन कितनी मिलेगी, उम्र क्या रखा गया है और फीस कितनी होने वाली है आप सभी के, और आप लोग का डेट क्या रहने वाला है, तमाम जानकारी आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। दोस्तों आगे बढ़ेंगे और सभी जानकारी मैं आपको दूं उससे पहले मैं आप लोग से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर पहली बार आप चैनल पे विजिट करें तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। तो आगे बढ़ते हैं और देते हैं तमाम जानकारी डिटेल में। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं ये हिंदुस्तान का जो है वह न्यूज़ आउटलेट है। यहाँ पे कहा गया है कि केंद्रीय एजेंसी नेशनल जुडिशियल जो डाटा ग्रिड ने जो है जारी किया है रिपोर्ट, देश में सबसे अधिक पद बिहार के जो है कोर्ट में ही खाली हैं। तो एक तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि कुछ दिनों पहले, करीब जो चार से पाँच दिनों पहले ही मैंने जो है एक वीडियो के जरिए बताया था कि पटना हाई कोर्ट में जो है वह भर्ती आई है करीब वन सिक्सटी नाइन पदों पे, अप्रॉक्स उसी उतनी ही है। तो वो वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो आप लोग जाके ज़रूर देखिएगा, मैं लिंक दे दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में भी आप लोग को देखने को मिल जाएगा, क्योंकि उसमें भी ग्रेजुएशन और टेंथ पास ट्वेल्थ पास वाले जो भी मेल और फीमेल है दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, अब इस ये वैकेंसी जो है ये सिविल कोर्ट की है, जो कि जितने भी ए, बिहार में ज़िले हैं उन सभी में यहाँ पे जो है आप लोग का सिविल कोर्ट रहती है उसमें। तो ये कहा गया है कि देश भर में ज़िले और तहसील स्तर की जो है अदालतों में करीब जो है वो छः सौ छप्पन कोर्ट में जो है जज नहीं है। सबसे अधिक पद बिहार के कोर्ट में खाली नहीं है और मध्य प्रदेश दूसरे स्थान और जो तीसरे स्थान पे यूपी है। देश की अदालतों का आंकड़ा संग्रहण करने वाली केंद्रीय agency national judicial data grid जो एजेंसी है कि ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक बिहार में करीब 189 और एमपी में 186 जो कोर्ट है वह खाली है, इस पदों इसमें जो है पद नहीं है। ठीक है, कोई भी व्यक्ति जो है वह अभी जो है वह ज्वाइन नहीं है। दोस्तों अनअकैडमी आप सभी के लिए लेके आया है एसएससी सीएचएसएल 2021-22 के लिए तैयारी करने का मौका, और ये लक्ष्य नाम से जो है बैच स्टार्ट होगी आपकी 9 मार्च 2022 को। इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल में मैं जानकारी दूंगा कि इसमें जो है आप लोग का जो एसएससी सीएचएसएल 2021 एग्ज़ाम की जो तैयारी करवाई जाएगी उसमें क्विक रिवीजन का जो है सुविधा दिया जाएगा, जिसमें आपका लैंग्वेज दो लैंग्वेज का होगा, एक हिंदी होगा और एक अदर लैंग्वेज आपका यहाँ पे दिया जाएगा। और नोट्स भी जो आप लोग का तैयार होगा इंग्लिश और हिंदी दोनों ही लैंग्वेज आपका यहाँ पे होगा।
और अगर इस बैच की ड्यूरेशन की मैं बात करूँ तो टोटल जो है वह 400 आवर्स प्लस यहाँ पे आप लोग का जो है वह इस बैच का ड्यूरेशन रहेगा और करीब जो है तीन महीने के लिए ये जो है वह बैच चलने वाली है। आप लोग के लिए यहाँ पे जो है क्वेश्चन पूछने का सुविधा अलग से जो है यहाँ पे वह तैयार किया जाएगा, दिया जाएगा और आप अपना जो है क्वेश्चन रेज कर सकते हो और साथ में जो है मॉक टेस्ट भी आप लोग यहाँ पे लगा सकते हो, अपना दे सकते हो। और दोस्तों अब आप लोगों को क्या करना है अप्लाई करने के लिए, इसे जो है सब्सक्रिप्शन लेने के लिए मैंने जो है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूँ, जो कि Batch Link पे जो है आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आनी है और इस वाले जो है आइकन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो इसका जो है वो पोर्टल ऑन हो जाएगा। उसके बाद आपको जो है गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आपको कुछ इस तरह का यहाँ पे जो है इंटरफेस आएगा। आपको क्या करना है, जितने भी मंथ का लेना है, चौबीस मंथ, बारह मंथ या आपका छः मंथ का, तो आप ले सकते हैं। सिंपली आपको जो है इस पर जो है वो प्रोसीड पे क्लिक करोगे कलेक्ट करके, तो आपको पूरे पैसे जो है वो पे करने की आवश्यकता नहीं है। जैसा ही यूज करते हो मेरा कोड, रिफरल कोड जो होता है वी एम पी टेन, तो आपको जो है यहाँ पे इंस्टेंट टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। इसी तरह देख सकते हैं ये डिटेल दिया गया है। मैं ज़्यादा इसलिए डिटेल में नहीं जा रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें भी है। उसके बाद यहाँ पे एक बॉक्स में कहा गया कि बिहार में ही सबसे अधिक छिहत्तर कोर्ट बंद हुए हैं, दिल्ली में तेरह। इंचार्ज कोर्ट के मामले में बिहार से आगे यूपी है। यूपी में करीब जो है वह नौ सौ पैंतीस, बिहार में छः सौ तैंतालीस व एमपी में जो है मात्र जो है चौबीस इंचार्ज कोर्ट चल रहे हैं। जजों को कमी के जजों की कमी के चलते जो है देश भर में दो सौ चौंतीस कोर्ट बंद कर दिए गए हैं। इन अदालतों में जो है वह नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे केस चल रहे थे, जिन्हें दूसरे कोर्ट में शिफ्ट कर दिया गया है। कोर्ट बंदी मामले में जो है बिहार आगे है, ये सब जानकारी दी गई है। लेकिन हम मेन मुद्दे पर बात करते हैं, जो वैकेंसी है उसके बारे में ये कहा गया है कि पूर्वी बिहार के किस ज़िले में कितने सीट हैं। ये केवल अभी जो है आंकड़ा निकल के जो आया है वह पूर्वी बिहार की आई है, जिसमें आप लोग का देख सकते हैं कहा गया है कि आप लोग का भागलपुर है, बांका है, अररिया है, किशनगंज है, पूर्णिया है, कटिहार है। उसके बाद सुपौल है, सहरसा है, मधेपुरा है, खगड़िया है और मुंगेर है, जमुई है, लखीसराय है। और भी बहुत सारे ऐसे डिस्ट्रिक्ट हैं जिनके यहाँ यहाँ पे जो है वह ऐड नहीं किया गया है। तो इतने अभी पद जो है खाली है। जैसी कोई और जानकारी आती है मैं आपको बताऊंगा। हालांकि दोस्तों मैं बता दूं कि ये भर्ती के लिए आप लोग का एज जो रखा जाएगा वो अठारह वर्ष से जो है वो सैंतालीस वर्ष तक रखा जाएगा, वो चाहे मेल हो या फीमेल कैटेगरी में आप लोग को एज में रिलैक्सेशन मिल जाएगा। अगर फीस की बात करूँ तो करीब जो है यहाँ पे आप लोग को जो है वह छः सौ वह पचहत्तर रुपया लगने वाला है, या आप लोग का जो है सात सौ जो है यहाँ पे वो पचास रुपया लगने वाला है। ये दोनों में से जो कोई एक फीस हो सकती है, वो डिपेंड करता है जिस तरह से जो है वह भर्ती आएगी उस पर, ठीक है। वहीं पर सैलरी की अगर बात करी जाए तो सैलरी आप लोग की करीब जो है वह सैंतालीस हज़ार छः सौ से जो है पर मंथ आप लोग का अप्रॉक्स चालू होगा सैलरी। तो ये कुछ मैंने बेसिक सी जानकारी दिया हूँ।
और जैसी ही कोई और भी छोटी बड़ी अपडेट आती है मैं आपको अपडेट कर दूंगा। दोस्तों अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई है अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिए और तैयारी करना अभी से स्टार्ट कर दीजिए। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।